नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। 2014 से पहले और 2014 के बाद ये ऐसा समय है जबकि पूरी तरीके से व्यवस्थाओं में परिवर्तन आया और इसी का नतीजा है कि 2014 से पहले जिन संस्था के प्रमुखों ने, जिन पत्रकारों ने, जिन एनजीओ बाजों ने व्यवस्था का भरपूर फायदा उठाया, खूब कांग्रेस के माध्यम से लूटपाट मचाई है, आज बौखलाए हुए हैं। और ये लोग किसी न किसी बहाने पीएम मोदी के खिलाफ जाने की तैयारी में रहते हैं, इस मौके को तलाश करते रहते हैं कि कब मौका मिले और सरकार को बदनाम किया जाए, कब मौका मिले पीएम मोदी के खिलाफ कुछ बोला जाए, कब मौका मिले देश के लोकतंत्र के खतरे को बताया जाए और कब मौका मिले कि बताएं कि कैसे भारत में मीडिया जो है वो गोदी मीडिया बन गई है, पत्रकारों की आवाज को कुचला जा रहा है। लेकिन ये पूरे के पूरे मीडिया वाले इस बात की चर्चा नहीं करेंगे कि पश्चिम बंगाल में कैसे एक पत्रकार को केवल इसलिए गिरफ्तार कर लिया जाता है क्योंकि नकली शराब के तस्करी की रिपोर्ट वो करते हैं, इसलिए क्योंकि ममता बनर्जी की सरकार है, ये लोग चुप रहेंगे। लेकिन जब मणिपुर का मसला आएगा तो ये झूठी खबरें फैलाएंगे, अफवाह फैलाएंगे, क्योंकि मणिपुर में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और इसलिए जब केंद्र और राज्य दोनों जगह पर भाजपा की सरकार है तो इनको कैसे बर्दाश्त होगा कि कोई घटना घटे और उसमें झूठ फरेब का तड़का न लगाएं। इसलिए Editors Guild of India के तीन पत्रकार और उसके president यानी चार पत्रकारों के खिलाफ एफआईआर दर्ज हुआ। एफआईआर दर्ज क्यों हुआ? क्योंकि इन लोगों ने एक रिपोर्ट सौंपी और जो रिपोर्ट छापी थी उसमें डायरेक्ट सरकार के ऊपर, एक ग्रुप के ऊपर यानी मैतइयों के खिलाफ बात कही। उसमें साफ तौर पर कहा गया कि जो मणिपुर की मीडिया है, वहां के जो लोकल मीडिया हाउसेस हैं वो मैतेई मीडिया है, यानी मैतेइयों के सपोर्ट में ही लिखते हैं, मैतेइयों का सपोर्ट करते हैं। मीडिया पूरी तरीके से एक तरफा हो गई है। ये वही कॉन्स्पिरेसी का तरीका है जो भाषा यूरोपीय संघ बोलता है। यूरोपियन पार्लियामेंट में जब रेजोल्यूशन पास हुआ था तो यही बात कही गई थी कि मणिपुर में एक तरफा कार्रवाई हो रही है, आर्म्ड फोर्सेस मैतेइयों को नहीं बल्कि कुकियों को टारगेट कर रहे हैं क्योंकि कुकी ईसाई हैं, यानी अल्पसंख्यकों को कुचला जा रहा है हिंसा के नाम पर। ये यूरोपियन पार्लियामेंट के रेजोल्यूशन में था, जहां राहुल गांधी अभी उन्हीं लोगों के साथ मिलजुल रहे हैं जिन्होंने ये बात कही थी, रेजोल्यूशन लाया था कि मणिपुर हिंसा में एक ग्रुप विशेष को, एक वर्ग विशेष को, यानी कि जो एथनिक क्लैशेस हो रहे हैं उसमें मैतेइयों का सपोर्ट सरकार कर रही है, मैतेइयों का सपोर्ट वहां के आर्म फोर्सेस कर रहे हैं, मैतेई को सपोर्ट किया जा रहा है और कुकियों से बदला लिया जा रहा है। राहुल गांधी भी वही कर रहे हैं, क्योंकि इससे पहले राहुल गांधी भी जब मणिपुर में गए तो उनका पूरा का पूरा जो यात्रा दौरा था वो इसी बात के लिए था कि वहां जाके सरकार को टारगेट किया जाए, बदनाम किया जाए कि मणिपुर में जो घटना घट रही है वो पहले कभी तो न नॉर्थ ईस्ट में घटी, न कश्मीर में घटी, न देश के किसी और हिस्से में घटी है और इसके लिए पूरी तरीके से सरकार जिम्मेदार है, सरकार एक तरफा कार्रवाई कर रही है। उसी ग्रुप में Editors Guild of India के तीन पत्रकारों को भेजा गया मणिपुर। सात अगस्त से दस अगस्त तक ये लोग रहे और तीन पत्रकार कौन थे? सीमा गुहा, संजय कपूर और तीसरे भारत भूषण। इन तीनों लोगों को भेजा गया रिपोर्ट तैयार करने के लिए और उस रिपोर्ट में क्या देना है यह भी पता चला, क्योंकि इन लोगों का टारगेट ही था कि किसी भी तरीके से मैतेइयों को बदनाम करो क्योंकि वो हिंदू हैं, कुकी ज्यादातर क्रिश्चियन हैं और मैतेइयों के खिलाफ ही लिखना है। इसलिए वो वहां गए, तीन दिनों तक रहे, कोई ग्राउंड में नहीं गया, ग्राउंड रिपोर्ट नहीं है इनके पास, ये वहां के कुछ पत्रकारों से मिले। अब ये भी पता नहीं है ये पत्रकार जिनसे ये मुलाकात किए ये कुकी थे या मैतेई थे। अगर जिस तरीके से एक तरफा रिपोर्ट लिखी गई उसमें तो ये होना ही था, एक वर्ग विशेष के लोगों से मुलाकात करो और उसके बाद पत्रकारों के साथ कुछ सोशल एक्टिविस्ट से जो इम्फाल में रहते हैं वहां पर इन लोगों से बात करके एक परसेप्शन तैयार किया गया और उसी आधार पर एक रिपोर्ट लिखी गई। उस रिपोर्ट को दो सितंबर को प्रकाशित किया गया और उसमें कहा गया कि मणिपुर में जो हिंसा हो रही है उसकी रिपोर्टिंग गलत तरीके से की जा रही है, क्योंकि Editors Guild of India का काम है पत्रकारिता के क्षेत्र में जो हो रहे हैं उसमें पक्षपात न हो, इस पर नजर रखना, और इसलिए इस पक्षपाती नजर को बनाए रखने के लिए इन लोगों ने भी रिपोर्ट तैयार की। लेकिन उसमें सबसे बड़ा पक्षपाती तो यही मोदी विरोधी मीडिया के दलाल पत्रकार हैं और इसलिए इन लोगों ने पूरी रिपोर्ट सौंपी। और वो जो रिपोर्ट छापी गई दो सितंबर को, उसमें लिखा हुआ था कि मणिपुर में हिंसा की घटनाओं के जो रिपोर्टिंग लोकल मीडिया कर रही है वो एक तरफा कर रही है। उस पूरे मीडिया ग्रुप को जो मणिपुर में काम कर रहे पत्रकार हैं उसको मैतेई मीडिया के नाम से संबोधित किया गया इस रिपोर्ट में। अब जब आप एक तरफा रिपोर्ट तैयार कर रहे हो, छाप रहे हो, पब्लिश कर रहे हो, तो फिर मणिपुर में इसकी गूंज सुनाई पड़ेगी। और इसके बाद मणिपुर के सीएम एन बीरेन सिंह ने तत्काल कहा कि यह बिल्कुल बकवास खबर है और जिस तरीके से एक तरफा रिपोर्ट छापी गई है उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि ये तो कुछ लोगों, ये सिलेक्टेड लोगों से बातचीत के आधार पर इन लोगों ने रिपोर्ट तैयार की है। जिन लोगों का नाम दिया गया है वो भी वही सिलेक्टेड लोग हैं जिनके आधार पर रिपोर्ट किए गए हैं। न तो ये ग्राउंड में गए, न उसकी जानकारी ली और अपनी मर्जी से इम्फाल के चार कमरों में घूमकर ये रिपोर्ट छाप दी। फिर दो एफआईआर इन लोगों के खिलाफ हुआ, उसमें से इन तीन लोगों का जिसने रिपोर्ट तैयार की उसका नाम तो था ही, यानी भारत भूषण का भी नाम था, सीमा गुहा का भी नाम और संजय कपूर का भी नाम। लेकिन इसके अलावा एक और नाम जोड़ा गया Editors Guild of India के president का, और वो हैं सीमा मुस्तफा, जो द सिटीजन के संपादक हैं। यानी कि इन चार लोगों को के खिलाफ जो एफआईआर, दो दो एफआईआर दर्ज किए गए, उसमें कहा गया कि दो समुदायों के बीच वैमनस्यता पैदा करने वाली रिपोर्ट है, इनिमिटी पैदा करने वाली रिपोर्ट है, ये हिंसा की आग को और भड़का देगा। जिस तरीके से एक टारगेट के आधार पर ऐसे रिपोर्ट छापे जा रहे हैं, उससे मणिपुर की हिंसा और बढ़ रही है। इसलिए ये राज्य विरोधी यानी कि एंटी स्टेट रिपोर्ट है और एंटी नेशनल रिपोर्ट भी है, भारत विरोधी, देश विरोधी रिपोर्ट भी है। यानी इनके ऊपर देशद्रोह का मुकदमा चलना चाहिए और कॉन्स्पिरेसी का 120 बी का भी मुकदमा चलना चाहिए। इन लोगों के ऊपर गिरफ्तारी की तलवार लटक गई। अब जब गिरफ्तारी की तलवार लटकेगी तो ये लोग जो सारे के सारे कहां जाएंगे? सिर्फ और सिर्फ Supreme Court में, हाई कोर्ट नहीं बल्कि सीधे Supreme Court में ये पहुंचे तत्काल कि अर्जेंट हियरिंग का मामला है मिलोड, जल्दी से जल्दी हमारे इस मामले का निपटारा कीजिए, नहीं तो हमें पकड़कर मणिपुर की पुलिस ले जाएगी, जेल के अंदर डाल देगी और फिर मुकदमा चलता रहेगा, बेल के लिए हमें आना पड़ेगा। Supreme Court में तीन जजों की बेंच बैठी, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी डी वाई चंद्रचूड़ भी थे, जे बी पारदीवाला और तीसरे मनोज मिश्रा। इन तीनों ने तत्काल सुनवाई की और पहला आदेश यही होना चाहिए जो हुआ कि इनके किसी भी गिरफ्तारी पर कोई भी कोअर्सिव एक्शन जो मणिपुर की पुलिस लेगी उस पर रोक लगा दी गई। यानी जब तक Supreme Court में मामला चल रहा है जब त-, तब तक इनको गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। अभी Supreme Court के हवाले ये सारा मामला हो गया, सुनवाई हुई और पहली सुनवाई में इन लोगों के खिलाफ जो मामले थे उसे तुषार मेहता ने रखा, अपनी तरफ से सारी दलीलें रखी कि किस तरीके से इन लोगों ने ऐसे अफवाह फैलाए हैं जिसका असर सीधे मणिपुर में पड़ रहा है, वहां हिंसा और बढ़ रही है, कुकियों में नफरत का माहौल है, पत्रकारों की हत्या कर दी जाएगी तो क्या उसकी जिम्मेदारी ये लोग लेंगे? क्योंकि इन लोगों ने तो इसे पूरे के पूरे मीडिया को मैतेई मीडिया बता दिया। अब ऐसे में मैतेई पत्रकारों को कुकी मारना शुरू कर दें, हत्या कर दें, तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? इन लोगों ने गलत किया है, इसको सजा मिलनी चाहिए। लेकिन Supreme Court में सुनवाई चली और इन लोगों की तरफ से कौन हो सकते हैं वकील? यहां तो दो ही ऐसे वकील हैं जो हर मामले, मोदी विरोधी हो, देश विरोधी हो, उसमें वकील बनने के लिए तैयार होते हैं, वकालत करते हैं, चाहे करप्शन का ही क्यों हो। एक है अभिषेक मनु सिंघवी, दूसरे हैं कपिल सिब्बल। तो इस मुकदमे की सुनवाई के लिए इन लोगों ने कपिल सिब्बल को हायर किया। कपिल सिब्बल दलील देना शुरू कर दिए कि ये तो महज एक रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट के आधार पर कैसे हंगामा हो सकता है। तो हिंडनबर्ग भी तो एक रिपोर्ट ही था, उस रिपोर्ट के आधार पर अडानी के खिलाफ कैसे सरकार कार्रवाई कर सकती है, ये बात तो न कांग्रेस ने कहा, न कपिल सिब्बल ने कहा, न अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा। इन लोगों को कहना चाहिए कि हिंडनबर्ग तो एक विदेशी रिपोर्ट है और इस रिपोर्ट के आधार पर कैसे हम कह सकते हैं कि अडानी के खिलाफ जांच हो, अडानी पूरी तरीके से गलत है। जैसे वो दोहरा मानदंड था, इसमें दोहरा मानदंड है। एक रिपोर्ट तो ऐसी होती है जिससे प्रदेश में आग लग जाए। रिपोर्ट ऐसे पहली बार नहीं हुई है, कई रिपोर्ट्स ऐसे आए हैं, खबरें आई हैं और उसके बाद प्रदेश में आग लगी है। जैसे गोधरा दंगे की रिपोर्ट के बाद ही गुजरात में बड़ा दंगा हुआ था, जैसे मुजफ्फरनगर में जो रिपोर्ट आई, खबर आए, उसी के बाद से ही वहां भी बड़ा दंगा हुआ और मैतेई पत्रकारों की हत्या होगी तो फिर कुकियों के खिलाफ भी वैसे ही बदले की भावना होगी। ये रिपोर्ट ही निर्धारित करता है परसेप्शन कैसे बने, इसलिए Supreme Court में इसकी सुनवाई चल रही है। हालांकि Supreme Court ने साफ तौर पर कह दिया एफआईआर खत्म नहीं करेंगे। और कपिल सिब्बल ने जब यह बताया कि Editors Guild of India को तो एक इनविटेशन मिला था, ये जांच करने के लिए खुद से नहीं गए थे, इनको तो आर्मी वालों ने कहा था यहां आकर सही रिपोर्ट सौंपिए, यहां के पत्रकारों को बताइए। अब जब आप एडिटर्स गिल्ड हैं, यानी कि एडिटर्स का संघ है, तो ऐसे में आपके पास एक इनविटेशन आया, लेकिन सीजेआई ने कहा आर्मी को क्या जरूरत पड़ी इस बात के लिए, यह भी फर्जीवाड़ा फैलाने की कोशिश है। आर्मी वालों ने निष्पक्ष जांच रिपोर्ट की बात कही थी, ये नहीं कही थी कि तुम लोग जाकर वहां अफवाह फैलाओ, दंगा फैलाने की कोशिश करो। इसलिए जो ये पूरा का पूरा editors guild of India है, उसी को अगर देखेंगे तो पता चलेगा कैसे ये मोदी विरोधियों का अड्डा है, क्योंकि इसके president सीमा मुस्तफा उसी सिटीजन ग्रुप में एडिटर हैं जो कि हमेशा 2014 के बाद से अब तक मोदी विरोधी खबरें ही छापती रही है। जनरल सेक्रेटरी अनंतनाथ द कारवां के, द कारवां कौन सी पत्रिका है? वही पत्रिका है जो जज लोया के मामले में सीधे उंगली उठा दिया। अमित शाह और मोदी ने जज लोया की हत्या करवाई है। रिपोर्ट आई शून्य, लेकिन इन लोगों का आधार ही यही है। तीसरे उसके कोषाध्यक्ष श्रीराम पवार साकाल ग्रुप के, साकाल ग्रुप किसका? शरद पवार के भाई प्रताप पवार का। प्रताप पवार उसके चेयरपर्सन हैं और उसके बाद उनके बेटे मैनेजिंग डायरेक्टर हैं यानी अभिजीत पवार। ये पूरा का पूरा, जिसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में सुप्रिया सुले भी हैं, पवार परिवार का संगठन है जो पूरे महाराष्ट्र में फैला हुआ है। इतने चार सादा अखबार इनके एसोसिएट सर्कुलेशन और सर्कुलेशन ब्यूरो में कई पदाधिकारी हैं जो इसी परिवार के हैं। सकाल मीडिया ग्रुप एक बड़ा मीडिया ग्रुप महाराष्ट्र में माना जाता है, मराठी अखबार हो या फिर इंग्लिश हो, लेकिन इस ग्रुप में जिस तरीके से शरद पवार का इंटरेस्ट रहा है वो जग जाहिर है। अब जब शरद पवार खुद ही मणिपुर हिंसा के मामले में सरकार को घेर रहे हैं, सुप्रिया सुले अविश्वास प्रस्ताव के मसले पर वहां पर मोदी सरकार को घेर रही है, तो इस ग्रुप के जो हेड होंगे, अगर editors guild of India में होंगे, तो वहां पर जिन पत्रकारों को मणिपुर भेजा जाएगा वो कौन से पत्रकार होंगे? वही होंगे जो मोदी के खिलाफ जहर उगलते रहे हैं। इसलिए इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई होगी, एफआईआर खत्म नहीं होगा। और सीएम बीरेन्द्र सिंह ने कह दिया है कि इन लोगों को सजा दिलाई जाएगी। ये छटपटा रहे हैं Supreme Court में, कह रहे हैं मिलॉर्ड हमें मणिपुर के हाई कोर्ट में नहीं जाना है। ये कपिल सिब्बल ने ही कहा कि मणिपुर के हाई कोर्ट में कैसे जाया जा सकता है, वहां तो वकीलों के घर जलाए जा रहे हैं, इसलिए वहां पैरवी करने वाला भी कोई नहीं है। लेकिन सीजेआई को जो तुषार मेहता ने कहा कि मणिपुर में ही सुनवाई होनी चाहिए, दिल्ली हाई कोर्ट में क्यों हो, वहां तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से भी सुनवाई हो रही है। आप अपनी सहूलियतों के अनुसार किसी को बदनाम नहीं कर सकते। और जब ये बात कही गई, कपिल सिब्बल ने कहा कि जब सीएम ही लोगों के खिलाफ बयान दे रहे हैं तो हाई कोर्ट में वहां पर क्यों सुनवाई हो, इस पर भी कपिल सिब्बल को फटकार लगाई गई, क्योंकि आप पॉलिटिकल कनेक्शन का इस्तेमाल अगर जुडिशियरी में करेंगे, अगर ये कहेंगे कि वहां का पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट अगर किसी के खिलाफ है तो हाई कोर्ट में फैसला उसके खिलाफ आएगा, तो इसका मतलब तो आप जैसे बड़े वकील जो कि मंत्री रह चुके हैं, कांग्रेस के इतने दिनों तक सरकार रही, आपको किसी केस की पैरवी ही नहीं करनी चाहिए, आपका तो पॉलिटिकल कनेक्शन है। अगर छत्तीसगढ़ के हाई कोर्ट में जाएंगे आप, राजस्थान हाई कोर्ट में जाएंगे आप, वहां कांग्रेस की सरकार है, इतने सालों तक कांग्रेस के नेता रहे हैं आप, आज समाजवादी पार्टी में हैं, राज्यसभा के सांसद हैं, लेकिन कांग्रेस के ही नेता माने जाते हैं। तो ऐसे में आप ऐसे सवाल मत उठाइए, ये फटकार कपिल सिब्बल को लगनी ही चाहिए। और इसलिए इस पूरे मामले में जिस तरीके से इन दलाल पत्रकारों पर कार्रवाई हो रही है, ये सबक दिलाने वाली बात है। हालांकि Supreme Court ने इसे 15 तारीख तक एक्सटेंड कर दिया है कि इनके खिलाफ कोई कार्रवाई पुलिस न करे, लेकिन एफआईआर को क्वैश करने से, खत्म करने से मना करने का मतलब यह होता है कि आपके खिलाफ मुकदमा चलता रहेगा। हम इंटरिम तौर पर कुछ राहत दे सकते हैं, जाना manipur high court में पड़ेगा, पुलिस अपनी कार्रवाई करेगी और इनको पता चलेगा कि कैसे झूठ और अफवाह फैलाने का किस सजा दिलाई जाती है और मिलती है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लाते रहें। धन्यवाद।